Radio Khanchi 90.4 FM, हम सबका रेडियो में आपका स्वागत है। मैं R S Tete, assistant professor, department of political science, Simdega college, Simdega. मेरे व्याख्यान का विषय है राज्य की उत्पत्ति के दैवी सिद्धांत या डिवाइन थ्योरी, जो सेमेस्टर वन के कोर वन से संबंधित है। राज्य की उत्पत्ति के संबंध में विभिन्न सिद्धांतों का प्रतिपादन किया गया है। उनमें से कुछ प्रमुख सिद्धांत हैं दैवी सिद्धांत, शक्ति सिद्धांत, सामाजिक समझौता सिद्धांत, पितृसत्तात्मक सिद्धांत, मातृसत्तात्मक सिद्धांत एवं ऐतिहासिक या विकासवादी सिद्धांत। दैवी सिद्धांत राज्य की उत्पत्ति के संबंध में प्रचलित सभी सिद्धांतों में सबसे अधिक प्राचीन सिद्धांत दैवी सिद्धांत है। इस सिद्धांत के अनुसार राज्य एक ईश्वरीय या दैवीय संस्था है, अर्थात राज्य का निर्माण ईश्वर ने किया है तथा वह अपने प्रतिनिधि के रूप में राजा को शासन करने भेजता है। इस तरह राजा अपने समस्त कार्यों के लिए जनता के प्रति उत्तरदायी न होकर ईश्वर के प्रति उत्तरदायी है। राजा के समस्त शक्तियों का स्रोत ईश्वर है। जिस तरह ईश्वर के सभी कार्य सभी के हित में होता है एवं न्याय संगत होता है, उसी तरह राजा के भी सभी कार्य न्याय संगत एवं जनता के हित में होते हैं। यह सिद्धांत इस बात का समर्थन करता है कि राजसत्ता पैतृक या वंशानुगत होती है। इस सिद्धांत का सबसे कट्टर समर्थक सत्रहवीं सदी में स्टुअर्ट स्टुअर्ट वंश के राजा जेम्स प्रथम हैं, जिन्होंने अपनी पुस्तक लॉ ऑफ मोनार्की में इस सिद्धांत का समर्थन किया है। उसने लिखा है कि राजा लोग पृथ्वी पर ईश्वर की जीवित प्रतिमाएँ हैं। वह आगे लिखता है कि ईश्वर क्या करता है, इस पर विवाद करना नास्तिकता तथा पाखंड है। इसी प्रकार प्रजा के हृदय में राजा के कार्यों के प्रति आलोचना का भाव होना अथवा उसके द्वारा यह कहा जाना कि राजा यह कर सकता है और यह नहीं कर सकता, राजा का अपमान, अनादर और तिरस्कार करना है। इस तरह राजा की आलोचना करना ईश्वर की आलोचना करना है। विभिन्न धर्म ग्रंथ राज्य की उत्पत्ति के दैवी सिद्धांत का समर्थन करते हैं। यहूदियों के प्रसिद्ध धर्म ग्रंथ ओल्ड टेस्टामेंट या पुराना विधान में भी राजा को ईश्वर का प्रतिनिधि माना गया है। कुछ ईसाई संत जैसे कि संत अगुस्टीन, पोप ग्रेगोरी आदि ने भी राजा को ईश्वर का प्रतिनिधि माना है। कुछ भारतीय धर्म ग्रंथ जैसे महाभारत मनुस्मृति में भी इस बात का प्रतिपादन किया गया है कि राजा का निर्माण इंद्र, मित्र, वरुण, यम आदि देवताओं के अंश को लेकर हुआ है। दैवी सिद्धांत की आलोचनाएँ। राज्य की उत्पत्ति का दैवी सिद्धांत एक लंबे समय तक प्रचलित रहा, किंतु आज के वैज्ञानिक समय में इसे अस्वीकार कर दिया गया है। अनेक आधारों पर विभिन्न विद्वानों ने इस सिद्धांत की आलोचनाएँ की हैं। पहला, अवैज्ञानिक एवं अनैतिहासिक सिद्धांत। आलोचकों ने इस सिद्धांत को पूर्णतया अवैज्ञानिक एवं अनैतिहासिक कहा है। दैवी सिद्धांत इस बात का प्रतिपादन करता है कि राज्य का निर्माण ईश्वर ने किया है तथा राजा ईश्वर का प्रतिनिधि है। आज इसे किसी भी तरह आज इसे किसी भी तरह की कोई मान्यता प्राप्त नहीं है। वस्तुतः आज राजतंत्र खत्म हो गया है और लोकतंत्र की स्थापना हो गई है। इतिहास में भी इस बात का कोई है कि राज्य एक ईश्वरीय संस्था है। दूसरा, राजा स्वेच्छाचारी एवं निरंकुश हो जाएगा। यदि दैवी सिद्धांत को स्वीकार कर लिया जाए तो राजा स्वेच्छाचारी एवं निरंकुश हो जाएगा। इस सिद्धांत के अनुसार राजा ईश्वर का प्रतिनिधि होता है। इस तरह वह अपने सभी कार्यों के लिए ईश्वर के प्रति उत्तरदायी हो जाएगा तथा अपनी इच्छा अनुसार कार्य करेगा। इतिहास इस बात का साक्षी है कि जिन राजाओं ने अपने आप को ईश्वर का अंश कहा है, वे ज़्यादा अत्याचारी सिद्ध हुए हैं। तीसरा, अतार्किक। आलोचकों ने इस सिद्धांत की आलोचना करते हुए इसे अतार्किक सिद्धांत कहा है। जहाँ धर्म ग्रंथों के अनुसार ईश्वर दया और प्रेम के भंडार होते हैं, वही व्यवहार में राजा दुष्ट एवं अत्याचारी सिद्ध हुए हैं। ऐसे राजाओं को ईश्वर का प्रतिनिधि कैसे कहा जा सकता है? अतः यह सिद्धांत अतार्किक है। चौथा, रूढ़िवादी धारणा। यदि दैवी सिद्धांत को स्वीकार कर लिया जाए तो राज्य को पवित्र संस्था मानना होगा एवं इसमें कोई भी परिवर्तन करना संभव नहीं होगा, जिससे राज्य अनुपयोगी हो जाएगा। इस तरह यह एक अनुपयोगी संस्था बनकर रह जाएगा।
इस कारण आलोचकों ने इसे एक रूढ़िवादी धारणा कहा है। पांचवा, नास्तिकों के लिए बेकार सिद्धांत। आस्तिकों के लिए यह सिद्धांत उपयोगी एवं मूल्यवान हो सकता है, लेकिन जिन्हें ईश्वर के अस्तित्व में विश्वास नहीं है, उनके लिए यह सिद्धांत बिल्कुल निरर्थक है। छठा, वर्तमान परिस्थितियों में लागू नहीं। दैवी सिद्धांत राजतंत्र का समर्थन करता है, जिसमें राजा ईश्वर का प्रतिनिधि होता है, लेकिन वर्तमान में लोकतंत्र का युग है, जिसमें जनता अपने शासक को चुनती है। अतः आज दैवी सिद्धांत अमान्य है। महत्व। यद्यपि आज दैवी सिद्धांत को अस्वीकार किया जा चुका है, लेकिन प्रारंभिक काल में यह काफ़ी उपयोगी था। प्रारंभिक काल में जब मनुष्य अपने आप को धर्म से संबद्ध मानता था, तब यह उसके लिए बहुत मूल्यवान सिद्ध हुआ। प्रारंभिक व्यक्ति को राजभक्ति एवं आज्ञापालन का पाठ इस सिद्धांत ने पढ़ाया तथा एक व्यवस्थित जीवन की नींव रखी। गिलक्राइस्ट ने कहा है कि यह सिद्धांत चाहे कितना ही गलत और विवेकशून्य क्यों न हो, अराजकता के अंत का श्रेय इसे अवश्य ही प्राप्त है। धन्यवाद।